आज देखिए, हम लोगों ने 2023 के नवंबर में जाति आधारित गणना के बाद जो है आरक्षण की सीमा हम लोगों ने 75 परसेंट किया, जिसमें कि अति पिछड़े समाज का, दलित समाज का, आदिवासी समाज का और पिछड़े समाज का हम लोगों ने आरक्षण बढ़ाया। और उस समय भी हम लोगों ने मांग की थी कि भाई इस आरक्षण को कैबिनेट जो महागठबंधन का था उस समय, हम लोगों ने अनुरोध किया था भारत सरकार से कि इसको शेड्यूल नाइन में डाला जाए, क्योंकि कहीं ना कहीं से इस पे खतरा है। कोई ना कोई बीजेपी के लोग हमेशा पीआईएल करा करके इस तरह का काम रोकना चाहते हैं और जाति आधारित गणना भी इसी तरीके से रोकने का काम किया गया था। और जो सॉलिसिटर जनरल जो थे उस समय तुषार मेहता, उनको भी जो है सर्वे के खिलाफ खड़ा किया गया, एफिडेविट भी उन्होंने दिया था। तो हम लोग को इस बात का संदेह था कि ये बीजेपी के लोग जो हैं आरक्षण विरोधी लोग हैं, जिसको हम लोग चुनाव के समय भी कहते थे कि भाजपा के लोग नहीं चाहते हैं कि आरक्षण जो है वो बढ़े, इसलिए हम लोग चाहते थे कि इसको शेड्यूल लाइन में डाला जाए। आपको याद होगा जब ईस्ट जोनल का जो मीटिंग था काउंसिल का, जिसमें अमित शाह भी दिसंबर 10 दिसंबर को आए थे 2023 को, उस समय भी हम लोगों ने मांग की थी, मुख्यमंत्री Nitish Kumar जी ने भी मांग की थी कि भाई इसको शेड्यूल नाइन में डाल दिया जाए। लेकिन अब से तब तक छह महीने हो गए हैं और अब तक जो है ये काम पूरा नहीं किया गया, यानी साफ दिखाता है कि भाजपा विरोधी है। पीआईएल करने वाला भी भाजपा वाले ही लोग हैं, वो रुकवाने वाले भी भाजपा वाले ही लोग हैं। और ये तो मार्च में इसकी बहस पूरी हो गई थी, ये तो चुनाव के बाद बस आज जो है ये खबर आई कि भाई जो है इसको जो है बैकडाउन कर दिया गया है, तो इससे हम लोग आहत हुए हैं। और ये काम जो है बड़ी निष्पक्षता के साथ किया गया था, जिसको जो अधिकार था उसको हम लोगों ने अधिकार दिया। पता नहीं जदयू के लोग माननीय मुख्यमंत्री इस पे क्यों चुप्पी साधे हुए हैं। कई बार माननीय मुख्यमंत्री जी ने मोदी जी का पैर पकड़ा है, इस बार भी पकड़ के कम से कम अनुच्छेद नौ में जो है इसको करवा ले। अगर बिहार सरकार अगर Supreme Court नहीं जाएगी तो राष्ट्रीय जनता दल Supreme Court जाएगी और जो वंचित शोषित समाज जो है उनका अधिकार दिलाएगी। और हम मुख्यमंत्री जी से मांग भी करते हैं कि भाई अगर नहीं हो तो सर्वदलीय जो टीम बना करके माननीय प्रधानमंत्री जी से हम लोगों की मुलाकात कराएँ और शेड्यूल नाइन में इसको डाला जाए।